Hello guys, welcome to study with king production. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग samany gyan darpan के मासिक पत्रिका जो है उसके नवंबर और December 2019 के स्मरणीय तथ्य को देखेंगे, जो कि Current Affairs का टॉपिक है। और यहाँ से प्रश्न आपको देखने को जरूर मिलते हैं एग्जाम में। और इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा और इस बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ वैसे आपको नोटिफिकेशन पहुँच जाए, आपको खोजने की जरूरत नहीं पड़े। तो गाइज, इस वीडियो का अगर पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइज चलिए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, कनाडा की 19 वर्षीय किस महिला टेनिस खिलाड़ी ने अमेरिका की प्रतिष्ठित खिलाड़ी सेरेना विलियम्स को हरा करके अमेरिकी ओपन टेनिस प्रतियोगिता 2019 का महिला एकल खिताब जीत लिया है? तो कनाडा की बियांका एंड्रयूज जो है 19 वर्षीय महिला टेनिस खिलाड़ी हैं। इन्होंने अमेरिका की प्रतिष्ठित खिलाड़ी सेरेना विलियम्स को हरा करके अमेरिकी ओपन अमेरिकी ओपन टेबल टेनिस प्रतियोगिता में महिला एकल जीत लिया है। नेक्स्ट है, आदित्य भूषण एवं सचिन बजाज द्वारा लिखित एवं ग्लोबल क्रिकेट द्वारा प्रकाशित भारतीय क्रिकेट पर वर्ष 2019 में प्रकाशित कौन सी पुस्तक का विमोचन सितंबर 2019 में हुआ है? तो आदित्य भूषण एवं सचिन बजाज द्वारा लिखित एवं ग्लोबल क्रिकेट द्वारा प्रकाशित भारतीय क्रिकेटर पर वर्ष 2019 में प्रकाशित जो है फ्यूचर टर्नर्स, फ्यूचर टर्नर्स जो बुक्स है, इसी का विमोचन जो है सितंबर 2019 में हुआ है। फ्यूचर टर्नर्स मीन्स होता है फ्यूचर टर्नर्स, और इसका टाइटल क्या है, the quartet that spawn India to glory. इसी का ये जो पुस्तक है फ्यूचर टर्नर्स, इसी पुस्तक का विमोचन किया है आदित्य भूषण एवं सचिन बजाज के द्वारा लिखा गया ये पुस्तक, और इसको प्रकाशित किया गया ग्लोबल क्रिकेट द्वारा यह जो है प्रकाशित किया गया है। नेक्स्ट है, पटाया यानी कि थाईलैंड में सितंबर 2019 में आयोजित भारोत्तोलन विश्व चैंपियनशिप में भारतीय में भारतीय टीम ने किस भारतीय महिला खिलाड़ी के नेतृत्व में भाग लिया है? तो पटाया यानी कि थाईलैंड में सितंबर 2019 में आयोजित भारोत्तोलन विश्व चैंपियनशिप में भारतीय में भारतीय टीम ने मीराबाई चानू महिला खिलाड़ी के नेतृत्व में भाग लिया था। नेक्स्ट है, अमेरिकन ओपन टेनिस की पुरुष एकल प्रतियोगिता किस खिलाड़ी ने रूसी खिलाड़ी दानिल मेदवेदेव दानिल मेदवेदेव को सितंबर 2019 में हराकर जीत लिया है? तो अमेरिकी ओपन टेनिस की पुरुष एकल प्रतियोगिता जो है राफेल नडाल जो स्पेन के खिलाड़ी हैं, इन्होंने ही रूसी खिलाड़ी दान इन्होंने ही रूसी खिलाड़ी दानिल मेदवेदेव को सितंबर 2019 में हरा करके जीत लिया है।
नेक्स्ट है, जिम्बाब्वे के ऐसे किस पूर्व नेता का निधन सितंबर 2019 में हुआ, जो वहां 1980 में स्वतंत्र जिम्बाब्वे के प्रथम प्रधानमंत्री बने तथा लगभग सैंतीस वर्ष तक सत्ता में बने रहे थे? तो जिम्बाब्वे के ऐसे पूर्व नेता जिनका निधन हो गया सितंबर 2019 में, इनका नाम है रॉबर्ट मुगाबे। रॉबर्ट मुगाबे इसका नाम है, जो वहां पर 1980 में स्वतंत्र जिम्बाब्वे के प्रथम प्रधानमंत्री रहे थे और लगभग सैंतीस वर्ष तक इन्होंने सत्ता पर ये बने रहे थे। नेक्स्ट है रूस नेक्स्ट है रूस द्वारा अगस्त 2019 में अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन यानी कि आईएसएस पर भेजा गया मानव रोबोट कौन सा है? तो रूस द्वारा अगस्त 2019 में अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन यानी कि आईएसएस पर भेजा गया मानव रोबोट का नाम है फेडोर। नेक्स्ट है भारत के किस बहुचर्चित एवं प्रतिष्ठित क्रिमिनल वकील एवं पूर्व वित्तीय मंत्री का 8 सितंबर 2019 में नई दिल्ली में 95 वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो भारत के राम जेठमलानी एक बहुचर्चित एवं प्रतिष्ठित क्रिमिनल वकील एवं पूर्व पूर्व में वित्त मंत्री थे ये। इनका 8 सितंबर 2019 में नई दिल्ली में 95 वर्ष की आयु में निधन हो गया। राम जेठमलानी का पंचानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया 8 सितंबर 2019 में नई दिल्ली में। नेक्स्ट है विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ की साउथ ईस्ट एशिया की रीजनल कमेटी के दिल्ली में सितंबर 2019 में आयोजित बहत्तरवें अधिवेशन में 2023 तक इस क्षेत्र में किन दो धातकों दो घातक बीमारियों को समाप्त करने का प्रस्ताव पारित किया गया है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन की साउथ ईस्ट एशिया की रीजनल कमेटी के दिल्ली में जो है सितंबर 2019 में आयोजित बहत्तरवें अधिवेशन में जो है 2023 तक इस क्षेत्र इस क्षेत्र में जो है मीजल्स और रूबेला जो दो घातक बीमारी है इसको समाप्त करने का प्रस्ताव 2023 तक पारित किया गया है। नेक्स्ट है भारत की पड़ोसी राष्ट्र नेपाल के लिए डीजल व पेट्रोल सप्लाई करने के लिए दोनों राष्ट्रों के मध्य नवनिर्मित किस पाइपलाइन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं नेपाली प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली ने 10 सितंबर 2019 को किया है? तो भारत के पड़ोसी राष्ट्र जो है नेपाल के लिए डीजल या पेट्रोल सप्लाई करने के लिए दोनों राष्ट्रों के मध्य नवनिर्मित जो है मोतिहारी यानी कि अमलेखगंज पेट्रोलियम पाइपलाइन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं नेपाली प्रधानमंत्री जो है के पी शर्मा ओली ने 10 सितंबर 2019 को किया है। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण रोकने संबंधी कनेक्शन यानी कि UN convention to combat to desertification की चौदहवीं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कि कॉप फोर्टीन का आयोजन 2 से 13 सितंबर 2019 को कहाँ किया गया?
तो संयुक्त राष्ट्र मरुस्थली रोकने संबंधी कनेक्शन यानी कि UN convention to combat desertification को जो चौदहवीं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कि कॉप फोर्टीन का आयोजन जो है, कॉप फोर्टीन का आयोजन जो है दो से तेरह सितंबर दो हज़ार उन्नीस को नई दिल्ली में किया गया, जो कि भारत में है। नेक्स्ट है, पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह छठी बार कहाँ से राज्यसभा के लिए अगस्त दो हज़ार उन्नीस में निर्वाचित हुए हैं? तो पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जो है छठी बार जो है राजस्थान विधानसभा के लिए अगस्त दो हज़ार उन्नीस में निर्वाचित हुए हैं। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्रह से अठारह अगस्त दो हज़ार उन्नीस को किस पड़ोसी राष्ट्र की यात्रा संपन्न की है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्रह से अठारह अगस्त दो हज़ार उन्नीस को भूटान पड़ोसी राष्ट्र की यात्रा संपन्न की है। नेक्स्ट है, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता को दो हज़ार चौबीस तक पर्यावरणीय कारण, कारणों से जो है कहाँ स्थानांतरित किया जाएगा? तो इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता को दो हज़ार चौबीस तक पर्यावरणीय कारणों से जो है बोर्नियो द्वीप पर, बोर्नियो द्वीप पर स्थानांतरित कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है, विश्व की सात विकसित राष्ट्रों के संगठन यानी कि जी सेवन का पैंतालीसवां शिखर सम्मेलन अगस्त दो हज़ार उन्नीस में फ्रांस में कहाँ संपन्न हुआ? तो विश्व के सात विकसित राष्ट्रों का जो संगठन है जी सेवन, इसका पैंतालीसवां शिखर सम्मेलन अगस्त दो हज़ार उन्नीस में फ्रांस के बियारित्ज, बियारित्ज जो जगह है यहीं पर संपन्न हुआ। फ्रांस के बियारित्ज जो जगह है यहीं पर संपन्न हुआ। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा सरकारी बैंकों के लिए तीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को घोषित विलय योजना के कार्यान्वित होने के बाद सरकारी बैंकों की संख्या घटकर कितनी रह गई है? तो सरकारी बैंकों की संख्या घट करके अब बारह रह गई है। नेक्स्ट है, भारत का सर्वोच्च शिखर पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस किन दो खिलाड़ियों को संयुक्त रूप से उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को प्रदान किया जाएगा? तो भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस, यह जो है बजरंग पुनिया जो कुश्ती खेलते हैं इन्हें, और दीपा मलिक जो पैरा एथलेटिक है, इन दो खिलाड़ियों को संयुक्त रूप से उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को प्रदान किया जाएगा। नेक्स्ट है, हीर रांझा, उमराव जान, नूरी आदि फिल्मों में संगीत देने वाले किस संगीतकार का उन्नीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को मुंबई में निधन हो गया? तो हीर रांझा, उमराव जान, नूरी आदि फिल्मों में संगीत देने वाले जो संगीतकार थे इनका नाम था खय्याम, जिसको बोलते हैं मोहम्मद यहूद खय्यार, मोहम्मद यहूर खय्याम। इसी का निधन उन्नीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को मुंबई में हो गया।
खयाम जो थे एक संगीतकार थे और इनका निधन जो है 19 अगस्त 2019 को मुंबई में हो गया। नेक्स्ट है, भारत के किस पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई ने दो वर्ष के एक और कार्यकाल के लिए भारत की पुरुष क्रिकेट टीम का कोच अगस्त 2019 में नियुक्त किया है? तो भारत के जो है रवि शास्त्री जो एक पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी थे, इन्हें ही भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने दो वर्ष के एक और कार्यकाल के लिए भारत की पुरुष क्रिकेट टीम की कोच अगस्त 2019 में नियुक्त किया है। नेक्स्ट है, भारत की किस महिला बैडमिंटन खिलाड़ी ने अगस्त 2019 में स्विट्जरलैंड में आयोजित विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में महिला एकल खिताब जीता है? तो भारत की पीवी सिंधु महिला बैडमिंटन खिलाड़ी ने जो है अगस्त 2019 में स्विट्जरलैंड में आयोजित विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में महिला एकल खिताब को जीत लिया है पीवी सिंधु ने। नेक्स्ट है, अगस्त 2019 में बहुजन समाज पार्टी यानी कि बसपा का अध्यक्ष पुनः किसे चुना गया? तो अगस्त 2019 में बहुजन समाज पार्टी यानी कि बसपा का अध्यक्ष जो है मायावती को चुना गया है। मायावती को जो है पुनः इन्हें अध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट है, भारत में खेलों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में स्थापित अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी अगस्त 2019 में किस विश्वविद्यालय को प्रदान की गई? भारत में खेलों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन से स्थापित अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी जो है अगस्त 2019 में जो है पंजाब विश्वविद्यालय को दिया गया, जो कि चंडीगढ़ में है। नेक्स्ट है, मैग्सेसे पुरस्कार विजेता रवीश कुमार द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी है? तो मैग्सेसे पुरस्कार विजेता रवीश कुमार द्वारा लिखित पुस्तक का नाम है the free voice on democracy culture and the nation. इस पुस्तक का नाम है द फ्री वॉइस, इसका टाइटल है on democracy culture and the nation. Next है, अगस्त 2019 में कोलकाता में आयोजित एशिया के सबसे पुराने फुटबॉल टूर्नामेंट जो है डुरंड कप के एक सौ उनतीसवें संस्करण का विजेता कौन रहा है? तो अगस्त 2019 में कोलकाता में आयोजित एशिया के सबसे पुराने फुटबॉल टूर्नामेंट जो है डुरंड कप के एक सौ उनतीसवें संस्करण का विजेता जो है गोकुलम है, जो कि केरल के है। गोकुलम रहे विजेता और जो कि केरल से है। नेक्स्ट है, भारत में रहने वाले प्रत्येक सामान्य व्यक्ति की पहचान के विशिष्ट आंकड़े तैयार करने के लिए सरकार का उद्देश्य जो है सितंबर 2020 तक क्या तैयार करने का है? तो भारत में रहने वाले प्रत्येक सामान्य व्यक्ति की पहचान के विस्तृत आंकड़े तैयार करने के लिए सरकार का उद्देश्य जो है सितंबर 2020 तक जो बनाया गया है ये क्या है? राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर यानी कि नेशंस पॉपुलेशन रजिस्टर बनाया गया है सरकार के द्वारा। उद्देश्य, सरकार का उद्देश्य क्या है सितंबर 2020 तक कि राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर बनाया जाए। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में सर्वेक्षण के बाद बहुचर्चित एवं विवादित नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स का फाइनल प्रिंट जो है इकतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को प्रकाशित किया गया, यानी कि एनआरसी का फाइनल प्रिंट जो है इकतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को प्रकाशित किया गया। तो भारत के असम राज्य में जो है सर्वेक्षण के बाद बहुचर्चित एवं विवादित नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स यानी कि एनआरसी को जो है एनआरसी का फाइनल प्रिंट इकतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को प्रकाशित किया गया।
तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम लोग samany gyan darpan के December 2019 के स्मरणीय तथ्य को देखेंगे। तो पहला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की अनौपचारिक वार्ता जो है 11 से 12 अक्टूबर 2019 में कहाँ संपन्न हुई? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की जो है अनौपचारिक वार्ता जो है अनौपचारिक वार्ता 11 से 12 अक्टूबर 2019 को जो है चेन्नई के मल्लारपुरम या महाबलीपुरम तमिलनाडु में संपन्न हुई। नेक्स्ट है जनेवा स्विट्जरलैंड स्थित विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा अक्टूबर 2019 में जारी वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक यानी ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स सूची में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का जो है अड़सठवां स्थान है ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में। नेक्स्ट है जर्मनी में जन्मे एवं अमेरिका में रह रहे संतानवे वर्षीय किस प्रोफेसर को दो अन्य वैज्ञानिकों के साथ लिथियम आयन बैटरी बनाने के लिए इस वर्ष रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा अक्टूबर 2019 में की गई और यह जो है सर्वाधिक आयु के नोबेल पुरस्कार प्राप्तकर्ता हो गए हैं अब। तो इनका नाम है जॉन बी गुडइनफ, जिन्होंने लिथियम आयन बैटरी बनाने के लिए इस वर्ष का रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार इन्हें दिए जाने की घोषणा की गई है और यह जो है सर्वाधिक आयु के नोबेल पुरस्कार प्राप्तकर्ता हो गए हैं और इनका आयु कितना है, 97 ईयर। नेक्स्ट है भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने फ्रांस में मेरिग्नेक में Dassault aviation Dassault aviation company से 8 अक्टूबर 2019 को कौन सा लड़ाकू विमान जो है भारतीय वायुसेना के लिए अनौपचारिक रूप से प्राप्त कर लिया है? तो इन्होंने जो है भारतीय वायुसेना के लिए जो है ये लड़ाकू विमान को हासिल कर लिया है। तो इसका नाम है राफेल लड़ाकू विमान, जो कि भारतीय वायुसेना के लिए अनौपचारिक रूप से प्राप्त कर लिया है। नेक्स्ट है किन तीन वैज्ञानिकों को ब्रह्मांड विज्ञान यानी कि कॉस्मोलॉजी पर शोध करने के लिए भौतिक विज्ञान का 2019 का नोबेल पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा अक्टूबर 2019 में Royal Swedish Academy of Science द्वारा की गई है। तो इनका नाम है जेम्स पीबल्स, मिशेल मेयर और डिडियर क्लोज। ये तीन जो लोग हैं इन्हें ही ब्रह्मांड विज्ञान पर शोध करने के लिए भौतिक विज्ञान का 2019 का नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने की घोषणा अक्टूबर 2019 में Royal Swedish Academy of Science के द्वारा की गई है। नेक्स्ट है, वर्तमान में प्रचलित एवं चर्चित फर्टिलाइजर केमिकल सहित कृषि, फर्टिलाइजर केमिकल रहित कृषि के अतिरिक्त सुभाष पालेकर ने किस नई तकनीकी का सुझाव दिया है? सुभाष पालेकर ने जो है किस नई तकनीकी कृषि का सुझाव दिया है? तो इस कृषि का नाम है शून्य बजट प्राकृतिक कृषि। नेक्स्ट है, जापान की वित्तीय कंपनी निप्पॉन लाइफ इंश्योरेंस द्वारा 75% हिस्सेदारी खरीदने के बाद रिलायंस म्यूचुअल फंड का नया नाम अक्टूबर 2019 में क्या रखा गया है? तो रिलायंस म्यूचुअल फंड का जो नया नाम है अक्टूबर 2019 में क्या रखा गया? तो इसका नाम रखा गया Nippon India mutual fund. Next है, पोलैंड की किस उपन्यास लेखिका को 2018 व ऑस्ट्रेलियन लेखक को 2019 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार क्रमशः देने की घोषणा अक्टूबर 2019 में की गई है। पोलैंड के जो है उपन्यास लेखिका, इनका नाम है ओल्गा टोकार्चुक और ऑस्ट्रेलियन जो लेखक है इनका नाम है पीटर हांडके। इन्हें 2019 का और इन्हें 2018 का जो है साहित्य का नोबेल पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा अक्टूबर 2019 में की गई है। नेक्स्ट है, टर्की ने सीरिया में कुर्दिश विरोधियों के विरुद्ध 9 अक्टूबर 2019 को किस नाम से सैनिक कार्यवाही प्रारंभ की है? तो टर्की ने सीरिया में जो है कुर्दिश विरोधियों के विरुद्ध जो है 9 अक्टूबर 2019 में जो है ऑपरेशन पीस स्प्रिंग नाम से सैनिक कार्यवाही प्रारंभ कर दी है। नेक्स्ट है, ध्रुवीय आर्कटिक क्षेत्र में जलवायु परिवर्तन के प्रभाव का अध्ययन करने हेतु सितंबर 2019 से एक वर्ष तक चलने वाली मोजेक यानी कि यानी कि मोजेक का जो फुल फॉर्म होता है क्या होता है? Multi disciplinary during observatory for the study of Arctic climate साहसिक शोध यात्रा में एकमात्र भारतीय वैज्ञानिक कौन है? इस शोध यात्रा में जो है एकमात्र भारतीय वैज्ञानिक है, इनका नाम है विष्णुनंदन और ये जो है केरल से है। नेक्स्ट है, जलवायु परिवर्तन में दुष्प्रभावों से बचने के उपाय खोजने के लिए अक्टूबर 2005 में निर्मित विश्व के चौरानवे शहरों की समूह यानी कि सी फोर्टी के सदस्य शहरों में मेयरों का सम्मेलन 9 से 12 अक्टूबर 2019 में कहाँ संपन्न हुआ? तो जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभावों से बचने के उपाय खोजने के लिए जो है अक्टूबर 2005 में निर्मित विश्व के चौरानवे शहर के समूह जो है सी फोर्टी के सदस्य शहरों के मेयरों का सम्मेलन जो है 9 से 12 अक्टूबर में डेनमार्क के कोपेनहेगन शहर में। नेक्स्ट है, आसियान की पैंतीसवीं शिखर बैठक इकतीस अक्टूबर से 4 नवंबर 2019 तक कहाँ आयोजित हो रही है? तो आसियान की जो है पैंतीसवीं शिखर बैठक या इकतीस अक्टूबर से 4 नवंबर 2019 तक जो है थाईलैंड के बैंकॉक शहर में आयोजित हो रही है।
नेक्स्ट है, भारत में स्वतंत्रता से पूर्व किस मुस्लिम राज्य के शासक की चल संपत्ति के बाद ब्रिटेन के एक हाई कोर्ट ने पाकिस्तान के पक्ष में निर्णय न देते हुए भारत व निजाम के उत्तराधिकारियों के पक्ष में निर्णय अक्टूबर 2019 में दिया है? तो भारत में जो स्वतंत्रता से पूर्व जो है हैदराबाद के निज़ाम हैदराबाद मुस्लिम राज्य के शासक की चल संपत्ति के बाद में ब्रिटेन के एक हाई कोर्ट ने पाकिस्तान के पक्ष में निर्णय न देते हुए भारत व निज़ाम के उत्तराधिकारियों के पक्ष में निर्णय अक्टूबर 2019 में दे दिया। नेक्स्ट है, इथोपिया के किस प्रधानमंत्री को अपने पड़ोसी राज्य इरिट्रिया के साथ लंबे समय से चल रहे विवाद को सुलझाने के लिए शांति के लिए इस वर्ष का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा अक्टूबर 2019 में की गई है? तो इथोपिया के जो प्रधानमंत्री हैं इनका नाम है अबिया अहमद और इन्होंने अपने पड़ोसी राष्ट्र जो है इरिट्रिया के साथ लंबे समय से चल रहे विवाद को सुलझाने के लिए जो है इन्हें इसी के लिए इन्हें शांति का इस वर्ष का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा अक्टूबर 2019 में की गई है। नेक्स्ट है, फोर्ब्स पत्रिका द्वारा अक्टूबर 2019 में जारी भारतीय अमीरों की सूची में प्रथम स्थान लगातार किस उद्योगपति का बना हुआ है? तो फोर्ब्स पत्रिका द्वारा जो है अक्टूबर 2019 में जारी भारतीय अमीरों की सूची में भारतीय अमीरों की सूची में प्रथम स्थान लगातार जो है रिलायंस इंडस्ट्री के मुकेश अंबानी का बना हुआ है। नेक्स्ट है, किस पर्यावरणविद को इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार अक्टूबर 2019 में प्रदान किया गया है? तो इस पर्यावरणविद का नाम है चंडी प्रसाद भट्ट, जो उत्तराखंड से है। इन्हें इन्हें ही इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार अक्टूबर 2019 में प्रदान किया गया है, चंडी प्रसाद भट्ट को, जो कि उत्तराखंड से है। नेक्स्ट है, भारत में अक्टूबर 2019 में चलाई गई कौन सी ऐसी ट्रेन है जो प्रत्यक्ष रूप से भारतीय रेल द्वारा संचालित नहीं की जा रही है, अपितु यह Indian railway catering and tourism corporation यानी कि आईआरसीटीसी द्वारा संचालित की जा रही है। भारत में जो है अक्टूबर 2019 में चलाई गई जो है ये नई दिल्ली लखनऊ तेजस एक्सप्रेस जो है यह प्रत्यक्ष रूप से भारतीय रेल के द्वारा संचालित नहीं की जा रही है। यह जो है इंडियन यह जो है Indian railway catering and tourism corporation यानी कि आईआरसीटीसी के द्वारा संचालित की जा रही है, दिल्ली लखनऊ तेजस एक्सप्रेस। नेक्स्ट है, वैज्ञानिकों ने हमारे सौरमंडल के किस ग्रह के 20 और चंद्रमा खोजने का दावा अक्टूबर 2019 में किया, जिससे इसके कुल बिरासी चंद्रमा हो गए, जो कि किसी ग्रह का सर्वाधिक ग्रह है। बृहस्पति के 79 जो है ज्ञात चंद्रमा है। तो वैज्ञानिकों ने हमारे सौर मंडल के जो है शनि ग्रह के शनि ग्रह के 20 और चंद्रमा खोजने का दावा किया है, जो कि अक्टूबर 2019 में, जिस शनि ग्रह के जो है अब हो गए हैं बिरासी कुल चंद्रमा हो गए हैं, जो कि बृहस्पति से भी ज़्यादा हो गए, यानी कि बृहस्पति का 79 है अभी तक ज्ञात, और बृहस्पति से भी ज़्यादा हो गया क्या बिरासी वाला, तो शनि इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, उन्नीस सौ सैंतालीस में निर्मित विश्व में सर्वाधिक लोकप्रिय किस ऑटोमेटिक राइफल के डिजाइनकर्ता कालाशिकोव का एक सौवां जन्मदिन जो है 10 नवंबर 2019 को रूस में मनाया जाएगा। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में निर्मित विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय जो है किस ऑटोमेटिक राइफल का जो है डिजाइन करता जो है कालाशिकोव का एक सौवां जन्मदिन जो है 10 नवंबर 2019 को रूस में मनाया जाएगा। तो इस लोकप्रिय ऑटोमेटिक राइफल का नाम है ए के फोर्टी सेवन, जिसको बोलते हैं कालाशोविक ऑटोमेटिक फोर्टी सेवन। इसी का एक सौवां जन्मदिन जो है 10 नवंबर दो हज़ार उन्नीस को रूस में मनाया जाएगा। नेक्स्ट है, बिल एंड मेलिंडा फाउंडेशन द्वारा स्वच्छता अभियान के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कौन सा पुरस्कार सितंबर 2019 में प्रदान किया गया? तो बिल एंड मेलिंडा फाउंडेशन द्वारा जो है स्वच्छता अभियान के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जो है ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड पुरस्कार से सितंबर 2019 में प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है, भारत द्वारा हिंदी की किस फिल्म को फरवरी 2020 में अमेरिका में आयोजित होने वाले बानवे अकादमी अवार्ड यानी ऑस्कर अवार्ड में इंटरनेशनल फीचर फिल्म कैटेगरी के रूप में आधिकारिक प्रविष्टि दी गई है? तो भारत द्वारा जो है गली बॉय फिल्म को जो है फरवरी 2020 में अमेरिका में आयोजित होने वाले बानवे अकादमी अवार्ड यानी कि ऑस्कर अवार्ड में इंटरनेशनल फीचर फिल्म कैटेगरी में इसी के रूप में यानी कि फीचर फिल्म कैटेगरी के रूप में आधिकारिक प्रविष्टि दी गई है गली बॉय फिल्म को।